Hello everyone, welcome to Vishus kitchen. और आज की जो मेरी ये रेसिपी है ना, ये बहुत ही अलग और अनोखी है, जो ना तो पहले कभी आपने इसको बनाया होगा और ना आपको किसी ने बताया होगा। ये है ghiya के कोफ्ते की रेसिपी। तो इस रेसिपी को आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आप घुइयाँ नॉर्मल तरीके से बनाना भूल जाएंगे और हमेशा इसको ही बनाएंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये खास रेसिपी।
ghiya के कोफ्ते बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक पैन में दो चम्मच बेसन और इसे ड्राई रोस्ट कर लेना है। kofta बनाने के लिए जो बेसन का इस्तेमाल हम करेंगे वो नॉर्मल बेसन का नहीं, उसे हल्का सा रोस्ट करके करेंगे तो कोफ्ते में और भी ज़्यादा स्वाद आ जाएगा। जब बेसन इस तरीके से कलर चेंज कर देगा, ड्राई रोस्ट हो चुका होगा, उसे हम साइड में रख देंगे और एक मिक्सिंग बोल में लेंगे घुइयाँ जिन्हें कि मैंने बॉईल कर लिया था और उसके बाद उसे मैश कर देना है। अब इसमें डालेंगे आधा कप ग्रेटेड पनीर और जो बेसन हमने ड्राई रोस्ट किया था वो भी इस टाइम पे डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, आधा चम्मच नमक, या नमक आप स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं, आधा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच हींग, थोड़ा सा धनिया पत्ते और अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर और इसको पहले स्पून से इसको मिक्स करेंगे और उसके बाद में इसे अपने हाथों से मिक्स करेंगे, क्योंकि घुइयाँ में जो लस होती है ना, तो उस कारण आपको इसमें पानी भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से इसका एक मिक्सचर तैयार हो जाएगा। फिर अपने हाथों को करेंगे ग्रीस तेल से और फिर सारे कोफ्ते बना करके तैयार कर लेंगे। इस तरीके से जब सारे कोफ्ते तैयार हो जाएंगे, आप देख सकते हैं किसी भी कोफ्ते में कोई भी क्रैक नहीं आया है और कितने चिकने बनकर तैयार हुए हैं। फिर इन्हें कर लेना है डीप फ्राई। डीप फ्राई करते समय इतना ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है, नहीं तो ये कोफ्ते ऊपर से तो लाल हो जाएंगे लेकिन अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे, जिसके कारण इनका स्वाद अच्छा नहीं लगेगा। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे, इन कोफ्तों को निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। तब तक हमें ले लेना है एक पैन और उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा तब उसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे कि धनिया, एक बड़ी इलायची, कुछ लौंग और दालचीनी। और इसमें डालने के बाद में अब इसमें डालना है दो इंच अदरक का टुकड़ा और छः से सात लौंग। इन्हें आगे चल के हमें पीसना है, इसीलिए यहाँ पे डायरेक्टली मैंने इसमें डाल दिया, इन्हें काटना नहीं है लहसुन और अदरक को। फिर इसमें डालेंगे एक प्याज जिसे मैंने लंबा टुकड़ों में काट लिया था और इसे भी गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ इसे हल्का सा सॉफ्ट करना है। जब प्याज हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे तब उसमें डालेंगे दो टमाटर। यहाँ जो भी सब्जियों का मैंने इस्तेमाल किया है उन्हें बड़े टुकड़ों में ही काटा है, क्योंकि इसे पकने के बाद में इसी का हम पेस्ट बनाएंगे। इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, या नमक आप स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं। नमक डालने से सब्ज़ी भी जल्दी गलती है और जब हम इस तरीके का पेस्ट बनाते हैं ना सब्ज़ी का, तब उसमें टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाता है। जब ये हल्का सा गल जाएंगे टमाटर तब इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसको ढक करके पकाएंगे करीबन चार से पाँच मिनट के लिए।
चार से पाँच मिनट को पकाने के बाद में ये सारी सब्ज़ी अच्छे से बन चुकी होगी, गल गई होगी। अब गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इसको साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए और फिर इसका हमें पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के बाद में हमें लेना है एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा उसमें डालना है एक चम्मच अजवाइन, एक हरी मिर्च, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर। इस टाइम पे गैस का फ्लेम एकदम धीमा रखिएगा, नहीं तो ये मसाले जल जाएंगे। अब इसमें मिलाना है जो हमने पेस्ट बनाया था वो, लेकिन पेस्ट हमें इसमें डायरेक्टली नहीं डालना है, इसे स्ट्रेन करके डालना है। जब भी हम रेस्टोरेंट का बनाया हुआ कोई चीज़ खाते हैं और उसके बाद उसे घर पर बनाते हैं तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि उनकी जो ग्रेवी होती है वो बड़ी स्मूथ सी होती है, हमारी क्यों नहीं बन पाई। तो उसका मेजर रीज़न यही होता है कि हम डायरेक्टली उसमें ये सारा पेस्ट डाल देते हैं, उसे स्ट्रेन नहीं करते हैं। इसके बाद में आप देखेंगे जब स्ट्रेन करके डालेंगे तो ये ग्रेवी इतनी सॉफ्ट होगी, मतलब अच्छी सी बनती है कि आप रेस्टोरेंट का खाना भूल जाएंगे। बस इसको ऐसे ही पकाना है। मैंने इसमें इस टाइम पे नमक का इस्तेमाल नहीं किया था क्योंकि इस पेस्ट में मैंने पहले ही नमक डाल दिया था। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच क्रीम। क्रीम ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप ये स्टेप स्किप कर दीजिएगा। अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। मुझे ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली नहीं चाहिए थी, इसलिए मैंने थोड़े पानी का ही इस्तेमाल किया था। आप चाहें तो इसमें और भी ज़्यादा पानी डालकर इसकी जो ग्रेवी है उसको पतला कर सकते हैं। उसके बाद इसमें मिलाना है एक चम्मच कसूरी मेथी, उसको थोड़ा सा मिक्स करके फिर इस ग्रेवी को ढक देंगे और इसे पकाएंगे पाँच मिनट। पाँच मिनट के बाद में तेल साइड से छोड़ने लगेगी ये ग्रेवी और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका होगा, ये हल्की सी थिक भी हो जाएगी। बस इसे हम निकाल लेंगे, कोफ्ते उसमें हम नहीं डालेंगे। और अब मैं आपको बताती हूँ आप इसको सर्व दो स्टाइल में कर सकते हैं। पहली ये कि कोफ्तों को हल्का सा कट कर लीजिए, एक बोल जिसमें भी आपको सर्व करना है उसमें डालिए ग्रेवी और ऊपर से इस तरीके से कोफ्ते रख दीजिए। और नॉर्मल जैसे हम कोफ्ते बनाते हैं उस तरीके से भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल।